जी सीडी या पॉरिनोमियल एक्वेशन आज हम किसी पॉरिनोमियल एक्वेशन का जी सीडी फाइंड करना सिखेंगे ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइडर तो जैसे के हमको एक्वेशन दिया हुआ है कोई भी मान लिजे fx is equal to x cube minus 3x square plus 2x minus 6 और gx is equal to दिया हुआ है x cube minus 4x square plus 4x minus 3 हमको इनका gcd फाइंड करना है तो gcd फाइंड करने के लिए हम एक दूसरे को डिवाइड करते हैं इसरे पहले हम इनको लिख लेते हैं equation को x cube minus 3x square plus 2x minus 6 और इसको इधर x cube minus 4x square plus 4x minus 3 ठीक तो अब हम इससे इसको डिवाइड करते हैं ठीक तो क्या होता है इसमें हम वन से डिवाइड करते हैं इसको वन से एक्सक्यू है इसमें भी x cube है तो वन का multiplication करके यहां लिखेंगे तो यह पर x cube minus 3x square plus 2x minus 6 तो यह हो जाएगा यहां x यहां minus जाएगा यह प्लस हो जाएगा यह भी minus यह plus तो होगा तक यह है यह कर जाएगा यह plus होगे यह minus minus 4x square plus 3x square यह हो गया minus x square ठीक minus x square फिर इधर plus 2x minus 2x तो हम पर जाएगा होगा प्लस 2x और minus 3 plus 6 तो यह पर प्लस 3 हुआ अब हम इससे इसको divide कर सकते हैं क्या क्योंकि इसमें x2 है इसमें x square नहीं कर सकते हैं तो अब हम क्या करते हैं इसमें से minus common लेते हैं minus common तो क्या होगे यह x square minus 2x minus 3 अब हम इससे इसको divide करेंगे यह कि हम इससे तो इसको कर नहीं सकते हैं कि इसमें x square होगे और यह तो x cube है तो अब हम इससे इसको divide करेंगे तो अब हम इसमें x का multiplication करेंगे विए x square है यहां पर x cube है तो एक x का ठीक यहां x square यह minus को नहीं लेंगे नहीं कॉमान लेले हैं पूर से तो यह पर x x multiplication करेंगे हम पर x है नहीं पर होगा x cube minus 2x square minus 3x x ठीप मैंनस करें एक प्लस जाएगा एक कर जाएगा मैंनस 3x square plus 2x square क्या जाएगा एक पर minus x square फिर प्लस 2x और प्लस 3x plus 5x और यह minus 6 ठीप अभी फिर यह 1 x square है यहां भी x square है 1 से यहां प्लस 1 sorry यहां पर x square है यहां पर minus x square यहां पर minus 1 minus 1 से न तो अभी हम x square और minus 1 को इसे पूरे में 1 minus 1 का यहां लिखेंगे तो minus x square plus 2x plus 3 minus कर देते हैं यह plus हो जाएगा यह भी minus हो जाएगा यह minus हो जाएगा तो कि कर जाएगा और यह जाएगा 3x minus 3 minus 3 minus 6 minus 3 minus 9 अब हम इससे इसको डिवाइड कर सकते हैंगा इसमें x है इसमें x square है नहीं कर सकते हैं इसलिए हम इसमें से क्या करते हैं 3 को common लेते हैं x minus 3 और इससे इसको डिवाइड करते हैं ठीक तो अब हम इसको डिवाइड करें x minus 3 है यहां पर x square x को मुल्टिपरेशन दा करेंगा तर नहीं x square होगा यहां पर x ठीक हो जाएगा x square minus 3x अब कितना होगा यहां तो यहां पर minus 2x plus 3x एकस और माइनस 3 एकस माइनस 3 और इधर भी एकस माइनस 3 तो प्लस वन वन बार करें वन का मरण टोशन करके आँ लिखेंगे एकस माइनस 3 तो इक पूरा कड़ जाएगा ठीक तो इसमें चुक्ति है एकस माइनस 3 से डिवाइड करने पर यह जीरौ हुआ है ठीक, x-3 से divide कियें तो 0 हुआ है, ठीक है न, इसलिए x-3 जो है ये, यही होगा gcd, इन polynomial equations के, ये gcd होगा x-3, ठीक है न, अलब ये x-3 ही greatest common divider है, धन्यवाद,